ते जान खुलड़ते आए जीवे सोगना मुरेशित बावू जे भूटी लाई हूँ जीवे सोगना मुरेशित बावू जीवे सोगना मुरेशित बावू जे मुटी लाई हूँ जीवे सोगना मुरेशित बावू जीवे सोगना मुरेशित जीवे सोगना मुरेशित बावू जीवे सोगना मुरेशित बावू जीवे सोगना मुरेशित बावू जीवे सोगना मुरेशित बावू मिकाल हसन इतनी अची सौंग चोई इस थीम के लिए बहुत अच्छा है बिलकुल हिपनौटिक और बिलकुल एक और जगा सब को आप लेगे और मुझे इस चीज की बड़ी कुशी हो रही है कुछ चंद राउंड पेले इसना के मुझे का कि सर इस तरह नहोंजा कि मुझे लोग संज़ें कि मैं सिरुफ बंगड़ा ही गाता हूं तो यह बहुत ही वर्सेटाइल सिंगर है शायद इसकी लुक्स की और जैसे लोग यह ना समझ बैठें कि सिरुफ यह बंगड़ा टाइप चीजा ही गाता है यह इतना इसने खुबसूरत गाया है और बहुत इंप्रेसर था यह जो स्केल था यह था भी मुशकल इसका जो स्टे नोट था वो मुशकल था क्यूंके यह कोई इजी नी था गाना करना इस्पेशली जो लोर एजिस्टर्स में इस तरह इसने कुंट्रोल किया है और बहुत सबसे जो अची बात थी के बिलकुल मगन होके इसने गाने के अंदर फील करके दो तो वर्ड्स थे और फिर भी इसने कितने खुबसूरती से गाये हो बहुत अच्छा था जब जाए जब जाए बहुत अच्छा लेकिन जब आपने गिरा पे आप गए था ना अल्ला हो की तो वो सुर से थोड़ा सा आपको फ्लैट था मैं चोटी सी बात कहना चाहूंगा अठोट है मुझा फंट ने हूंगा टार में हो मैं घुआ भाई करता मैं माघ एगा तो अपरेशानर ओना हो कि उपाई रटियों ख इस ने मुझे हृगए नहीं है भाउए हो सुर्जट नहीं gösterिया है तो मैंने इसको यही बोला था कि जो चीज तुम पढ़ने जा रहे हो जो जो जा कलाम तुम कहने जा रहे हो तो इसकी ताकत ही अतनी है कि तुम को बिलकुल फर्क नहीं पड़ेगा और वाकी इसने है और दूसरी बात ये कि अगर तुम बखार में ऐसा गा रहे हो तो अपना बखार थोड़ा सा कुछ और लोगों में भी बाज तो